नॉटिंगम में खेले गए पहले बंडे माच में चेमिंडिया ने इंगलायन को आठ विकेट से करारी शिकस्त दी आपको बता दें कि इंगलायन की टीम ने टॉस हार कर पहले बल्ले बाजी करते हुए भारत के सामने 279 रनों का लक्ष रखा आपको बता दें कि इंगलायन की टीम 268 रनों पर हीडेर हो गई जहांपर कुलदीप यादव ने एक बार फिर अपना जल्वा बिखेरा और 6 विकेट लेकर इंगलायन की टीम की कमर तोड़ दी जवाब में लक्ष का पीछा करने उत्री टिम इंडिया ने महस 40.2 वरों में 279 रनों का लक्ष हासिल कर लिया लेकिन इस मैच में एक वाक्या ऐसा देखने को बिला जो काफी हरान कर देने वाला था दरसल आपको बता दें कि इंगलायन के विकेट कीपर बल्लेबाज जॉस बटलर एक समय ऐसा लग रहा था कि बरी पाड़ी खेलने के मूड में हैं आपको बता दें कि जॉस बटलर तिरपन रनों के आंकड़े पर बैटिंग कर रहे थे वहीं पर टिमिंडिया के पूर्फ कप्तान और बेस्ट विकेट कीपर बल्लेबाज महेंदर सिंग धोनी ने उनका जानदार कैच पकड़ लिया वो भी कुल्दी पियादव की गेंद पर और यहां पर साफ तोर पर दिख रहा था कि जॉस बटलर ने ये सोचा भी नहीं होगा कि वो बैक फिलिप पे शॉट खिलने जाएंगे और वहां पर धोनी उनका कैच पकड़ लेंगे बड़ी बात ये रही कि धोनी के कैच पकड़ने के बाद जॉस बटलर खुद भी हरान थे इसी के साथ धोनी ने उन तमाम अटकलों को खत्म कर दिया जो कई लोग ये कहते थे कि जॉस बटलर धोनी से जादा बहतर विकेट कीपर है खुद बटलर भी हरान रहेगा इस कैच को देखकर याने की धोनी ने साफ कर दिया कि आज भी वो विकेट कीपिंग के दुनिया के किंग है नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स टेस्क रिपोर्ट झाले के पार विकेट बटलर जादा है